हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार इंडिया, कैसे हो आप लोग? और इंडिया में केसेस बढ़ते जा रहे हैं 95,000 तक केसेस आए। हालाँकि मैंने अनुमान लगाया था कि शायद पीक आके जा चुका है, शायद हो सकता है मैं गलत निकला हूँ, हो सकता है कि ये सेकंड वेव आ गई है। दिल्ली में तो सेकंड वेव आई है, कुछ और स्टेट्स में भी सेकंड वेव आ गई है। पीक आके जा चुका था कुछ स्टेट्स में और दोबारा से इन्फेक्शन लौट के आ गया। कौन है जिम्मेदार इसके लिए? बताता हूँ कौन है जिम्मेदार और आगे क्या करना चाहिए वो भी बताता हूँ। स्टार्ट दिल्ली से ही करता हूँ, बाकी जगह भी कुछ ऐसा ही हाल है, कोई अलग नहीं है। इस ये जो इन्फेक्शन कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, जो बढ़ता जा रहा है, इसके पीछे मोटे मोटे तीन चार कारण हैं अगर आप देखें तो। नंबर एक, आ, सबसे बड़ा गुनाह अगर है तो वो है rapid antigen test. Rapid antigen test Delhi की यहाँ फ्री में हो रहा है, दिल्ली में सरकारी डिस्पेंसरियों पे फ्री में हो रहा है, शायद देश के कुछ और हिस्सों में भी फ्री में हो रहा होगा। ज़्यादातर टेस्ट कराने वाले मिडिल क्लास लोग हैं या लोअर क्लास लोग हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं उनमें से जिनको इंग्लिश नहीं आती है, एक चिट पकड़ा दी जाती है वहाँ पे, टेस्ट इज नेगेटिव, जाओ। कोई ये बताने की उनको कोशिश भी नहीं करता कि इस टेस्ट के नेगेटिव होने का मतलब क्या है। कई जगह तो मैंने सुना है, लोगों ने मुझे आके बताया सर उन्होंने ऐसे ही बोल दिया नेगेटिव है, कोई रिपोर्ट तो कोई दी नहीं। चलो वो तो एक अलग कहानी है, वो तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन अगर पेशेंट का टेस्ट नेगेटिव आ रहा है तो उसको कौन बताएगा कि ये टेस्ट का नेगेटिव आने का मतलब है कि भाई अभी भी तुझे कोरोना हो सकता है, अभी भी तू दूसरों को फैला सकता है, अपने घर वालों को भी फैला सकता है। कौन जिम्मेदार है बताओ? सिर्फ एक चिट पकड़ा देते हो, उसमें इंग्लिश में नीचे एक लाइन लिखी होती है कि your test is negative and you should go for this Covid R T P C R, बस दैट्स ऑल. अरे आपके लिखने से क्या होता है जब आप उसको बताओगे नहीं, उस बेचारे अनपढ़ इंसान को यह भी नहीं पता एंटीजन टेस्ट की वैल्यू क्या है, पीसीआर की वैल्यू क्या है, उसको कुछ नहीं पता है। किसका फर्ज है ये? कायदे से ये पीसीआर टेस्ट मस्ट होना चाहिए, जिसका नेगेटिव हो, इसी शर्त पे होना चाहिए कि भाई पीसीआर टेस्ट भी होगा, एंटीजन भी होगा। एंटीजन टेस्ट पॉजिटिव आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं, आगे कुछ मत कराओ, लेकिन नेगेटिव आएगा तो आपको पीसीआर कराना पड़ेगा, इसी शर्त के साथ उसका सैंपल लो। मैं एक और बात बोलना चाहता हूँ, अगर एंटीजन टेस्ट आपने फ्री कर दिया है, पीसीआर भी थोड़ा और सस्ता कर दो। मैंने सुना है कि शायद उत्तर प्रदेश में सोलह सौ का हो गया, सस्ता कर दोगे तो लोग करा लेंगे। सर जो इतनी सब्सिडी आप दे रहे हो बिजली पानी पे, सर थोड़े थोड़े दिनों के लिए बंद कर दो ये सब सब्सिडी, कोई आफत नहीं आ जाएगी।
इस समय इस महामारी को रोक पा रोकना ज़्यादा ज़रूरी है। ये सब्सिडी तो बाद में भी चालू हो जाएगी दोबारा से। वहाँ पे वो जो पैसा बचेगा वो टेस्ट आप फ्री कर दीजिएगा, उसमें फ़ायदा हो जाएगा। क्योंकि ये टाइम टाइम की बात होती है कि किस समय हमें क्या करना है। मैं बहुत छोटा सा इंसान हूँ, छोटा सा डॉक्टर हूँ, मैं इतनी बड़ी बड़ी सलाह नहीं दे सकता हूँ किसी भी गवर्नमेंट को, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि शायद अगर आप R T P C R free में नहीं कर सकते पेशेंट का तो उस पर कुछ सब्सिडी दे दें। अगर वो चौबीस सौ का है तो गरीब आदमी के लिए जो जिसके पास बीपीएल कार्ड है या गरीब आदमी है जो नहीं अफोर्ड कर सकता, कम से कम उसको आधे रेट में आप करा दो। और ये शर्त के साथ उसका एंटीजन टेस्ट कराओ कि पीसीआर भी कराना पड़ेगा। इस एंटीजन टेस्ट की वजह से बहुत सारा इन्फेक्शन फैला है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का जिनका नेगेटिव आता है वो ये लोग सोच लेते हैं मुझे तो अब ठीक हो गया, मेरा तो निकला नहीं, और वो जबकि पॉजिटिव होते हैं। क्योंकि ये देखा गया एंटीजन टेस्ट नेगेटिव आने के बाद भी अगर आप पीसीआर कराते हो तो 20 परसेंट पेशेंट में पॉजिटिव आता है, और इसकी पीस जो एंटीजन टेस्ट है इसकी 50 परसेंट तक रिपोर्ट गलत हो सकती हैं, नेगेटिव हो सकती हैं, जो कि पॉजिटिव होनी चाहिए थी। सबसे बड़ा गुनाह तो एंटीजन टेस्ट है, या तो बंद ही कर दो भाई, या तो बंद ही कर दो इसको, सीधा पीसीआर ही रखो ना। आप कहते हो जल्दी रिपोर्ट आ जाती है, अरे जल्दी तो आ गई, अगर गलत रिपोर्टें आ रही हैं तो फ़ायदा क्या फिर बताओ मुझे। ये तो बंद ही कर दो फिर इसको, अगर बंद नहीं कर सकते तो उसके बाद ये शर्त रखो। हालांकि आज मैंने सुना है कि कुछ न्यूज़ में भी आया है कि शायद ये भी आदेश दिया जा रहा है सभी स्टेट गवर्नमेंट को, यूटीज़ को, कि आप बिना पीसीआर किए एंटीजन टेस्ट मत करें, ये साथ में दोनों टेस्ट करने ज़रूरी हैं। एक लफड़ा तो ये है। दूसरा लफड़ा क्या है मालूम है? कि कोई भी त्यौहार हो, कोई भी कुछ हो, फेस्टिवल हो, कोई भी हो, हिंदू का हो, मुसलमान का हो, क्रिश्चियन का हो, सिख का हो, सब लॉकडाउन कर दो उस दिन के लिए, कोई फर्क नहीं पड़ जाएगा, ज़िंदगी बचेगी तो अगले साल मना लेंगे, कोई आफत नहीं आ जाएगी। हुआ ना मुसीबत आई ना, पाँच अगस्त के बाद ही सब कुछ बढ़ा ना, आपने देखा ना कितने केसेस कम हो गए थे, अचानक कैसे बढ़ गए, अपने आप हवा में बढ़ गए क्या, पूरे इंडिया में बढ़े हैं। मना लो भाई, भाई बहन का रक्षाबंधन मना लो, होली, होली कह रहा हूँ, ईद मिलन, क्या मिल गया बताओ? अगले साल सब कुछ हो जाता है यार, जान रहेगी तो सब कुछ हो जाएगा, जिंदा रहेंगे तो सब कुछ होगा। ये कोई क्यों नहीं सोचता है? और सरकार में इतनी पावर होनी चाहिए कि भाई जो कह दिया तो कह दिया, जो कर दिया तो कर दिया। इस समय बोल्ड स्टेप लेने की जरूरत है, ये बीच के स्टेप नहीं होते कुछ भी। तीसरा, होम आइसोलेशन। अभी भी कई स्टेट्स में होम आइसोलेशन की सुविधाएं नहीं है, इसकी वजह से डर की वजह से लोग टेस्ट नहीं कराते हैं कि सरकार उठा के ले जाएगी। सर होम आइसोलेशन कर दो, लोग टेस्ट कराएंगे, पता चल जाएगा। नंबर तीन। नंबर चार, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको मुद्दा बताने जा रहा हूं जो मैं खुद फेस कर रहा हूं कि जानते हो क्या, घर में एक इंसान का टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है, बाकी लोग टेस्ट नहीं कराते हैं। ज़्यादातर जगह ऐसा हो रहा है। क्यों नहीं कराते हैं मालूम है? वो घर से बाहर भी निकलते हैं, दूसरों को भी फैलाते हैं। कारण क्या मालूम है? वो बोलते हैं जी आ, इनका पॉजिटिव आ गया जी, इनको हॉस्पिटल एडमिट कराना पड़ गया, तो इनकी इनकी देखभाल कौन करेगा? अगर हमें हमें भी हो गया तो सर, तो फिर हम सबको भी क्वारंटीन कर देंगे, तो फिर ये अकेले रह जाएंगे, ये है फलाना है ढिमका है। तो ट्रेसिंग भी नहीं हो रही है। कई बार पॉजिटिव आ जाने के बाद दो दो दिन तक कोई नहीं पूछता है भाई, कोई सरकार से कोई फ़ोन नहीं आता कि तुम्हें कुछ हुआ है, तुम्हें ये हुआ है, क्या हुआ है। अब कोई ज़्यादा पूछ अब नहीं है उतना जितना शुरू में था। अगर आपका एक घर में एक का पॉजिटिव आए तो सबका टेस्ट मैंडेटरी होना चाहिए। आप फाइन करो, अगर लोग नहीं टेस्ट करा रहे हैं फाइन करो कि आप क्यों नहीं करा रहे हो, किस वजह से नहीं करा रहे हो। वजह अगर पैसे की है तो करो, फ्री करो सबका। लेकिन ये ट्रेसिंग बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पहले भी बोला गया था तीन चीज़ें ज़रूरी हैं, टेस्ट, ट्रेसिंग एंड ट्रीटमेंट। यहाँ पे टेस्ट तो हो गया एक बंदे का, लेकिन ट्रेसिंग मारी गई। क्यों? घर के बाकी सदस्यों ने कराया ही नहीं, कराते भी नहीं है। बहुत सारे लोग मान लेते हैं अपने आप को, यार हमें हो गया, हमें तो हो गया जी, हमने तो मान लिया। आपके मानने से क्या होता है सर? मुझे कल एक पेशेंट का फ़ोन आया कि सर हमारे घर में ऐसे ऐसे हो गया तो मैं आपके यहाँ आ जाऊँ। मैंने कहा तू कैसे आ जाएगा भाई, तुमने अपना टेस्ट कराया नहीं? मैंने कहा तो आपको आपको है? कहता पता नहीं, हमने तो मान ही लिया। मैंने कहा मान लिया तो फिर घर से क्यों निकल रहे हो? अगर मान लिया आपने तो फिर आप घर से क्यों निकल रहे हो? तो ये चीज़ सरकार को देखनी पड़ेगी। ये जो घर के मेंबर जो अपना टेस्ट नहीं करा रहे हैं, इस पर सरकार को देखना पड़ेगा। सर ये छोटी बात नहीं है, यहाँ से भी इन्फेक्शन बहुत फैल रहा है। क्या बताऊँ यार। <laughs> और पांचवा हमारा मुरथल, मुरथल के पराठे खाने लोग जा रहे थे दिल्ली से भर भर के, आओ जी कोरोना ख़त्म हो गया। अब एक बात बताओ, तुम लोगों ने <clears throat> होटल तो खुल गए, चलो मान लिया। वहाँ पे एक वीडियो आया था मुरथल, मुरथल दिल्ली में के पास ही है, जहाँ पे फेमस है ढाबों के लिए। मुरथल के पराठे बहुत फेमस हैं। और हमारे दिल्ली वाले तो बड़े शौकीन आदमी हैं भाई, है केड़ा कोरोना, कौन सा कोरोना, चलो निकलो, गड्डी चुक्को तो निकलो, हैं दो पैग लगाओ तो निकलो। मुरथल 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 के एक वहाँ पर वीडियो आया था जहाँ पे लोग <clears throat> आप एक बात बताओ, आप बाहर खाना खाने जाओगे, क्या आप मास्क नीचे करके बिना नीचे के खाना खाओगे? नहीं खाओगे ना। और एक के बगल में एक बैठे हुए हैं सारे, उधर से वेटर आ रहा है, वेटर पॉजिटिव है तो आपको फैलाएगा फैलाएगा। ये नान रहा साहब, ये सब्जी रही साहब, बस हो गया। इतने में उसने कुछ बोला, आपके पास खड़े होके सर ये रहा बिल, मुंह से कुछ निकला और आपको हो गया। या उस उस एनवायरनमेंट में था, एयरबोर्न था, क्योंकि एसी चल रहे होते हैं अगर, तो वो इनसाइड एक वेंटिलेशन इस तरह का हो जाता है कि अंदर ही अंदर वायरस सर्कुलेट होना शुरू होता है, वायरस लोड बहुत ज़्यादा होता है इन रेस्टोरेंट में अगर एसी चालू है तो। इवन एसी चालू नहीं भी है तो भी बंद जगहों पे ये वायरस ये हवा में रह सकता है और हवा के थ्रू आपको हो सकता है।
जाओ और मुरथल पराठे खा के आओ। मुझे कई फैमिलीज़ के फ़ोन आए, सर हम मुरथल गए थे <clears throat> खाना खाने और उसके बाद हमें ये हो गया, कोरोना हो गया। और मुरथल के जो एक ढाबा था, सुखदेव ढाबा, वहाँ पे पैंसठ कर्मचारियों को पॉजिटिव निकला, दो चार दिन के लिए बंद करना पड़ गया। सर खोल तो रहे हो आप, अनलॉकिंग तो कर रहे हो, साथ में नियम नियम बहुत तगड़े लगाने पड़ेंगे कि हर पंद्रह दिन के बाद हर मेंबर का जो हॉस्पिटल होटल का मेंबर है उसका टेस्ट हो हर पंद्रह दिन के बाद, कोविड का टेस्ट हो। इतना आसान नहीं है। अनलॉकिंग आसान है, लेकिन अनलॉकिंग को कैसे आगे लेके जाना है ये आसान नहीं है। जैसे जैसे अनलॉकिंग बढ़ेंगी केसेस बढ़ेंगे, मालूम है, सबको मालूम है, ये तो होगा। क्या करें, एक तो इकोनॉमी को देखें या अपनी बीमारी को देखें, इंसान भूख से मरे या बीमारी से मरे, लेकिन इसके बीच में जो जो लूप होल्स हैं उसको तो ठीक करते जाओ दोस्तों। ये खाली सरकार का काम नहीं है, जनता का काम भी है भाई। क्या हर इंसान को अपना अपना फर्ज नहीं समझना चाहिए? अगर आपकी फैमिली में एक को हुआ है तो क्या सबको टेस्ट नहीं कराना चाहिए? बिल्कुल कराना चाहिए, लेकिन आप नहीं कराते हो। बाहर चले जाएंगे चुपचाप, क्योंकि आप तो आरोग्य सेतु पे फीड हो नहीं, आपके घर में भले ही हो लेकिन आप जाओगे बाहर, सब्जियां लेने भी जाओगे, सब कुछ करोगे, मास्क लगा लोगे, लेकिन आप दूसरों को फैलाओगे। तो ये सरकार को ये ध्यान देना पड़ेगा कि ये ट्रेसिंग वाला मामला थोड़ा वीक पड़ गया है, लोग टेस्ट नहीं करा रहे हैं, घर में एक को अगर हो जाता है, और तो और कई बार तो घर का कोई भी सदस्य टेस्ट नहीं कराता, वो कहता है जी अब हो ही गया जी, सबको पाँच सात पाँच लोगों को एक साथ बुखार आया था तो हो ही गया होगा सर, अब इसमें क्या है, अब आप दवाई बता दो, वही तो खानी है सर, डॉक्सी खानी है, जिथराल खानी है, आइवरमेक्टिन खानी है सर, यही तो करना है सर। ओ नवनीत भाजी, ओ की करना है सर, टेस्ट करा के हमें ही दस दो कुछ करना है तो। मत कराओ टेस्ट, झेलो और झेलाओ। सेकंड वेव क्यों आई है? इसी वजह से आई है, हमारे कुकर्मों की वजह से आई है। हम जनता ने भी जो करा है ना वो भी कोई कम नहीं था। मैंने तभी बोला था, अगले दिन ही वीडियो बना दिया था। लोग मुझे बोल रहे हैं जी आपने तो बोला था पीक आ पीक आ गया है, पीक तो आ गया था भाई, तुमने सेकंड वेव लेके आए हो, उसका मैं क्या करूं? और सेकंड वेव तभी आई है पाँच अगस्त के बाद, आप नोट कर लो, उसी दिन के बाद कैसे बढ़ने शुरू हुए हैं, जिस दिन रक्षाबंधन था और उससे पहले वो था ईद मिलन। कुछ लोग कहोगे जी लॉकडाउन का क्या फ़ायदा है, फलाना है ढिमका, ये तो कभी ना कभी खुलना ही है। खुलना है, लेकिन हम सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं। अभी से लोग चौड़े हो गए थे, मास्क उतार दिए थे सबने, ओ जी कोई नहीं, ख़त्म हो गया, ओ जी कोई नहीं। अभी भी मुझे कल दो चार लोग मिले जो बिना मास्क के घूम रहे थे, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा मास्क कुछ नहीं है सर, वायरस है, फ्लू ही तो है, क्या है, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, जब होगा तो आपको बता के नहीं आएगा। आज मैं बहुत कड़वा बोल रहा हूँ और ये बात मैं सच बोली है, जो भी बोली है कि भाई सरकार का काम भी है और जनता का अपना काम भी है, दोनों को मिलकर काम करना पड़ेगा।
और मैं तो केजरीवाल जी से बोलूँगा, भाई कुछ दिनों के लिए सब्सिडी हटा दो, फ्री कर दो टेस्ट सारे, ये इससे अच्छा कुछ नहीं होगा। फ्री कर दो, हर आदमी करा लेगा। लेकिन जो लोग सोशल स्टिग्मा समझ के नहीं करा रहे हैं, उनके खिलाफ ज़रूर कार्रवाई होनी चाहिए कि अगर आपके घर में एक को निकलता तो बाकी लोगों ने टेस्ट क्यों नहीं कराया, इसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, इनके ऊपर फाइन होना चाहिए, क्योंकि यही लोग आगे चल के फैलाएँगे। मेरा वीडियो हो सकता है बहुत लोगों को खराब लगे ये सुन के, लेकिन जो सच है वो सच है कि ये जो कॉन्टैक्ट दूसरे आए हैं इनडायरेक्टली जो कंटामिनेटेड हैं, एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स हैं, इनका ज़रूर टेस्ट होना चाहिए। और अभी ये जो सेंटर का आदेश आया कि जितने भी सिम्टोमेटिक पेशेंट हैं जहाँ पे एंटीजन टेस्ट नेगेटिव आ रहा है, ये मैंडेटरी कर दिया गया है कि इनका आरटीपीसीआर किए बिना इनको जाने मत दो। अब अब गरीब आदमी है तो उसकी जेब में पैसे ही नहीं है, वो टेस्ट कराए खाए क्या मरे क्या, तो फ्री कर दो सर, कोई बात नहीं, जहाँ इतना किया ना इसको भी फ्री कर दो, आफत नहीं आ जाएगी। अभी यूपी गवर्नमेंट ने शायद सोलह सौ रुपये का कर दिया है, तो मैं दिल्ली गवर्नमेंट से भी ये रिक्वेस्ट करूँगा, केजरीवाल जी आप भी आधे रेट कर दो, सब्सिडी थोड़े दिनों के लिए बंद कर दो बिजली पानी का, कोई आफत नहीं आ जाएगी, ये जनता मर नहीं जाएगी। इनको तो आज वैसे भी आदत पड़ चुकी है फ्री फंड के खाने की। चलो बहुत हो गया आज एंग्री यंग मैन शो। यार देखो, लड़ाई तो मिलके लड़ी जाती है, है ना, इसमें खाली सरकार क्या करेगी, सरकार तो अपना काम कर रही है। अगर हम अपना फ़र्ज़ नहीं निभाएंगे, छुप छुप के घरों में बैठे रहेंगे, नहीं टेस्ट कराएंगे, तो किसका नुकसान है बताओ। आप कहते हो जी टेस्ट करा लिया तो सरकार उठा के ले जाएगी, पंजाब में जी वो तो ऐसे में डाल देते हैं सरकारी, उसमें तो नहीं भी मरना होगा तो मर जाएंगे। ठीक है, मैं मानता हूँ कई जगहों पे हालात ऐसे हैं और कई जगह पे वो कहते हैं जी अगर तो पॉजिटिव होने का मतलब ये नहीं होता कि आपको एडमिट होना ही पड़ेगा, ये कोई ज़रूरी नहीं होता। तो मैं सिर्फ रिक्वेस्ट करूंगा उन स्टेट से जहां पे होम आइसोलेशन की फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, प्लीज़ कराएं, जल्दी टेस्ट कराएं। जितना ज़्यादा टेस्ट होंगे, जितना ज़्यादा आप ट्रेसिंग करोगे, उतना ही ट्रीटमेंट कर पाओगे, उतना जल्दी इन्फेक्शन कंट्रोल होगा। तो ये छोटा सा टॉपिक था, हालांकि बड़ा बन गया मेरे गुस्से की वजह से। तो मैं तो सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकता हूँ अपने, मैं दिल्ली में रहता हूँ तो दिल्ली गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, बाकी स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट कर सकता हूँ कि भाई इस टेस्ट को फ्री करा दो, अगर आप में इतना है पावर और आपके पास पैसा है तो प्लीज़ इस टेस्ट को कुछ दिनों के लिए फ्री करा दो, महीने के लिए आधे रेट में करा दो, कम से कम कुछ तो करे बंदा। हमारे यहाँ डिस्पेंसरी में ये टेस्ट तो फ्री हो रहा है आपका जो एंटीजन टेस्ट है, मेरे ख्याल से आरटीपीसीआर के रेट और कम होने चाहिए जिससे कि सारी जनता करा पाए। Thank you very much. अगर आपको अच्छा लगे please subscribe my YouTube channel. और यस, ये बाहर फिर लौट के आएंगी, चिंता मत करो, ठीक है, थोड़ा सा दिन और है। <laughs> मैं गलत निकला हूँ, मेरा अनुमान गलत निकला, लेकिन सच बताऊँ तो अनुमान गलत नहीं निकला। ये सेकंड वेव आई है, ये जो हमने त्यौहार मनाए हैं बड़े दिल से, ये उसके बाद ही सब कुछ हुआ है। मैं क्या करूँ, ये तो थर्ड वेव भी आ जाएगी यहाँ तो। ये ऐसे ही चलता रहेगा कोर्स, ऐसे लग रहा है। कभी पीक कभी नीचे, कभी पीक कभी नीचे। थोड़े दिनों के लिए आप टाइट होते हो, फिर अभी अभी बातें भी हो रही हैं कि पिक्चर रोल भी खुल जाएँगे। फिर क्या होगा? और बढ़ेगा। तो जितना अनलॉकिंग की प्रक्रिया बढ़ती जाएगी, केसेस बढ़ते जाएँगे, लेकिन डेथ रेट नहीं बढ़ना चाहिए। बस बस बस, मैं वहीं पे आ रहा हूँ कि डेथ रेट नहीं बढ़ना चाहिए। और वो अभी अच्छी बात है, अभी 1.65 के आसपास डेथ रेट है, रिकवरी रेट 77.78 के आसपास है। तो कोई बात नहीं, चक दे इंडिया, है ना? जाते जाते चक दे हो चक दे इंडिया, चक दे हो चक दे इंडिया। यस, इंडिया चक के दिखाएगा। और क्या बोलूँ यार, मोटिवेट करते करते कई बार लगता है यार कि तुम झूठी दिलासा तो नहीं दे रहे हो इन सबको, लेकिन मेरे पास कुछ और है भी नहीं देने के लिए। मैं झूठी दिलासा तो नहीं दे रहा हूँ, ये तो सबको पता है कि ये इन्फेक्शन चला जाएगा एक ना एक दिन, लेकिन कब जाएगा ये किसी को नहीं पता है। <laughs> सिर्फ पॉजिटिविटी यही है कि हम ये सोच के चले कि हाँ ये चला जाएगा, लेकिन जाएगा तब जब हमारे अपने कर्म ठीक होंगे, जब हम ठीक से सब कुछ नियमों का पालन करेंगे। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA।